श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे राजगढ़ में होने वाली पूज्य गुरु जी की कथा कब कब तक रहेगी, कितने दिन की होने वाली है, इस कथा का समय क्या रहेगा और इस कथा को गुरुजी ने क्या नाम दिया है। इसके अलावा हम जानेंगे राजगढ़ के आसपास कौन सा रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड लगता है, रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड से कथा पांडाल की दूरी क्या है, रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड से कथा पांडाल पहुंचने के लिए क्या-क्या साधन है। राजगढ़ में होने वाली इस कथा में जो श्रद्धालु इस कथा पांडाल में ही रुकेंगे कथा खत्म होने तक, उनके लिए क्या-क्या व्यवस्थाएं होगी। इसके अलावा भी कई जरूरी जानकारी राजगढ़ की कथा से जुड़ी हुई आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो को आखिरी तक देखें और यदि आखिरी में आपके मन में इस कथा से जुड़ी कोई शंका या प्रश्न हो तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। परम पूज्य पंडित प्रदीप जी मिश्रा के श्रीमुख से अगली कथा 19 अगस्त से 23 अगस्त तक राजगढ़ मध्य प्रदेश में होने वाली है। इस कथा पांडाल का पूरा पता राजगढ़ ब्यावरा रोड, अजीतगढ़ चौकी ढाणी ढाबे के सामने। यह कथा पांडाल राजगढ़ से 4 किलोमीटर की दूरी पर है। राजगढ़ में होने वाली इस कथा को गुरुजी ने तेज शिव महापुराण नाम दिया है। इस कथा का समय दोपहर 1 बजे से 4 बजे तक रहेगा। राजगढ़ की कथा की कलश यात्रा 18 अगस्त को सुबह 8 बजे से राजमहल से दोपहर तक स्टेडियम तक रहेगी, यानी कि 18 अगस्त को सुबह 8 बजे से यात्रा चालू होगी, जो राजमहल से होकर स्टेडियम तक चलेगी। यदि आप कलश यात्रा में जाना चाहते हैं, सम्मिलित होना चाहते हैं, तो आप 18 अगस्त को राजगढ़ पहुंच जाएं। अब जानते हैं राजगढ़ के कथा पंडाल तक कैसे पहुंच सकते हैं। अगर आप राजगढ़ से आ रहे हैं तो आपको ब्यावरा की ओर 4 किलोमीटर आना है। यदि आप ब्यावरा से आ रहे हैं तो ब्यावरा से कथा पंडाल की दूरी 21 किलोमीटर है। यह कथा पंडाल आपको राजगढ़ ब्यावरा के रोड पर ही, बिल्कुल रोड के किनारे ही मिलेगा। आपको बस वहां छोड़ देगी, आप बस से आ सकते हैं। यदि आप भोपाल से आ रहे हैं तो भोपाल से कथा पंडाल की दूरी 140 किलोमीटर है। भोपाल से आपको बस से ही कथा पंडाल पहुंचना होगा, क्योंकि भोपाल से ब्यावरा के लिए कोई ट्रेन नहीं है। यदि आप इंदौर से आ रहे हैं तो इंदौर से कथा पंडाल की दूरी लगभग एक किलोमीटर है। इंदौर से आप बस और ट्रेन दोनों से आ सकते हैं। यदि आप इंदौर से ट्रेन से आना चाहते हैं तो आपको ब्यावरा तक ट्रेन मिल जाएगी। फिर आप ब्यावरा से राजगढ़ के कथा पांडाल तक बस से आ सकते हैं। राजगढ़ के आसपास रेलवे स्टेशन ब्यावरा, सारंगपुर, सुजालपुर और गुना पड़ते हैं। अब जानते हैं पूज्य गुरुजी की हर कथा को सुनने के लिए बाहर से बड़ी संख्या में श्रद्धालु आते हैं, इसलिए उनके भोजन की व्यवस्था, रुकने की व्यवस्था, सोने और नहाने की पूरी व्यवस्था उपलब्ध कराने के लिए आयोजन समिति रहती है। रुकने वाले श्रद्धालुओं के लिए सुबह चाय, नाश्ता और शाम के खाने की पूरी व्यवस्था की जा रही है। तो इस कथा पंडाल में पार्किंग की व्यवस्था भी है, ताकि जो भी अपने वाहन से आए वे वहां अपने वाहन पार्क कर सकें, ताकि अव्यवस्था की स्थिति ना बने और किसी को कोई परेशानी ना हो। इस कथा पंडाल में पार्किंग की व्यवस्था बहुत ही पास की गई है। वहां आप अपना वाहन खड़ा करके और वहां से दो, दो सौ मीटर पैदल चलकर कथा पंडाल पहुंच सकते हैं। यह कथा खाली जमीन पर हो रही है, जहां लगभग 10 लाख लोग आराम से बैठकर कथा को सुन सकते हैं। यहाँ बड़े-बड़े 3 पंडाल बनाए गए हैं, जिसमें 3 से 5 लाख लोग आराम से बैठकर कथा को सुन सकते हैं। ये तीनों पंडाल वाटरप्रूफ हैं, एल्यूमिनियम के हैं, इनमें पानी अंदर बिल्कुल भी नहीं आएगा। रात में आप यहाँ सो सकते हैं। यहाँ पर 150 से 200 शौचालय और बाथरूम की व्यवस्था की गई है, जिसमें रुकने वाले श्रद्धालुओं के लिए शौच और नहाने की व्यवस्था रहेगी। पंडाल से दो बीस एलईडी साउंड सिस्टम की व्यवस्था की गई है, ताकि पीछे बैठने वाले को देखने में और सुनने में कोई परेशानी ना हो। पूज्य गुरु जी की कथा में वीआईपी पास की व्यवस्था नहीं रहती है। सभी श्रद्धालु एक समान रूप से कथा को सुनते हैं, इसलिए वीआईपी पास के लिए जुगाड़ ना जमाएं। सभी सुविधाओं के साथ श्रद्धालु की सेहत का भी कथा के दौरान संपूर्ण ध्यान रखा जाएगा। इसके लिए कथा स्थल पर डॉक्टर और उनकी टीम के साथ एक एम्बुलेंस भी मौजूद रहती है। आयोजन समिति ने बताया कि कथा सुनने आने वाले श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की परेशानी न हो, इस बात का पूरा ध्यान जाएगा। तो देर किस बात की, वहाँ की आयोजन समिति ने बताया कि वहाँ पर 5 लाख रुद्राक्ष से शिवलिंग का निर्माण किया जाएगा। उसका अभिषेक करने के लिए गंगा नदी के जल का एक टैंकर मंगाया जाएगा, जो कथा सुनने जाने वाले श्रद्धालु उस गंगा जल से उस शिवलिंग का रुद्राभिषेक कर सकते हैं और कथा संपूर्ण होने के बाद वह 5 लाख रुद्राक्ष कथा सुनने वाले श्रद्धालुओं में बांट दिए जाएंगे। तो आप भी यदि कथा सुनना जाना चाहते हैं तो राजगढ़ जाओ, जरूर जाएं। और इस वीडियो, इस कथा से जुड़ी कोई अन्य जानकारी आप प्राप्त करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो भी राजगढ़ की कथा सुनने जाना चाहते हैं उनको कोई परेशानी ना हो। वीडियो के कमेंट में हर हर महादेव लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।